नमस्कार, आप सभी का स्वागत है एनसीईआरटी के लाइव इंटरैक्टिव सेशन में। मैं हूं सिमरन सिंह और आप सभी दर्शक हमारे साथ जुड़े हैं ई विद्या चैनल नंबर चार के माध्यम से। इसके अलावा आप हमारा यह कार्यक्रम देख सकते हैं हमारे यूट्यूब चैनल के ज़रिए। जैसा कि आप सभी जानते हैं, हमारा यूट्यूब चैनल है NCERT official. और दर्शकों, अगले आधे घंटे के लिए गणित यानी मैथमेटिक्स का एक सत्र लेकर आए हैं हम चौथी कक्षा के सभी विद्यार्थियों के लिए। और आज का जो हमारा विषय है वो एक कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग है जो आपके साथ आजीवन चलेगी। इसके बारे में समझना और जानना बहुत ज़रूरी है। तो हमारा विषय है Halves and Quarters, यानी आधा और एक चौथाई। और इसे समझाने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में एक मेहमान भी उपस्थित हैं, उनसे भी आपका परिचय कराएंगे। पर उससे पहले जी ट्वेंटी से जुड़ी हुई एक विशेष जानकारी आप सभी के लिए। We are proud of the fact that India assumed the G twenty presidency and will convene the G twenty Leaders Summit for the first time in the country in this year, that's 2023. The nation is deeply committed to democracy and multilateralism. India's G20 presidency is a watershed moment in her history, as it seeks to play a very important role by finding global pragmatic solutions for the well-being of everyone and, in doing so, manifesting the true spirit of Vasudhaiva Kutumbakam, or should I say, the world is one family. तो चलिए फिर से रुख करते हैं अपने मैथ्स के सत्र की ओर। आपका परिचय कराते हैं अनिल कुमार जैन सर से। नमस्कार सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार। Thank you.
Sir Primary teacher हैं, अपनी सेवाएं प्रदान कर रहे हैं निगम प्रतिभा विद्यालय सेक, सेक्टर सेवन ए रोहिणी दिल्ली से। और इसके अलावा मुझे ये भी आपके साथ साझा करते हुए बहुत खुशी हो रही है कि सर राष्ट्रपति जी द्वारा राष्ट्रीय पुरस्कार से भी सम्मानित हैं। सर आपका एक बार पुनः स्वागत करते हैं इस सत्र में।
Thank you.
और दर्शकों, वो विभिन्न माध्यम जिनके ज़रिए आप हमारे साथ संपर्क साध सकते हैं आपकी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं। सबसे पहले हमारा कॉन्टैक्ट नंबर ज़रूर इसे नोट डाउन कीजिए और आपके जो क्वेरीज हैं, जो क्वेश्चंस हैं, जो प्रश्न हैं आपके जहन में आते हैं, हमारे साथ साझा कीजिए eight eight zero zero four four zero five five nine पर। इसके अलावा क्योंकि फोर्थ स्टैंडर्ड के बच्चों के लिए हमारा ये सत्र है, तो चौथी कक्षा के बच्चों के लिए एक आधिकारिक मेल आईडी आपकी स्क्रीन पर है, T T H dot class four at the rate C I E T dot N I C dot I N. तो चलिए सत्र की शुरुआत करते हैं और सर से जानते हैं कि आज Halves और Quarters के अंतर्गत हम क्या सीखने वाले हैं। जी सर।
जी सिमरन जी, बच्चों को जो है कहानियाँ सुनना बहुत अच्छा लगता है, तो आज की शुरुआत हम एक कहानी से ही करेंगे।
बिल्कुल। ठीक है।
और ये कहानी वैसे तो बहुत ही कॉमन सी कहानी है, लेकिन इसको क्योंकि आज हमारे सेशन से जुड़ा जुड़ी हुई कहानी है वो, तो उसको हम एक बार देख लेते हैं क्या है उसके अंदर।
हम्म। जी।
तो ये कहानी है दो बिल्लियों की, एक का नाम है लिली और एक का नाम है मिमी।
हम्म।
तो ये बिल्लियों के साथ क्या होता है इनके साथ इस कहानी में, वो हम देखेंगे आगे। तो ये आप देखिए, यहाँ पर दो बिल्लियाँ आपको नज़र आ रही हैं, लिली और मिमी।
हाँ जी सर।
इनके बीच में आपको एक रोटी दिखाई दे रही होगी।
जी।
एक्चुअल में इन दोनों बिल्लियों को कहीं से एक रोटी मिल जाती है, लेकिन समस्या ये आ जाती है इन, इनके बीच में कि इसको हम मतलब कैसे बांटें कैसे आपस में।
हम्म।
तो ये इस समस्या पर जो है अभी बहस कर ही रहे थे आपस में कि तभी वहाँ से एक भोलू बंदर वहाँ से गुजर रहा होता है। वो इनसे पूछता है क्या समस्या है तुम लोगों की? तो वो जब उसको बताते हैं कि ऐसे एक रोटी है और हम इसको बांटना चाहते हैं आपस में, तो भोलू बंदर कहता है चलो मैं तुम्हारी समस्या का समाधान कर देता हूँ। तो यहाँ आप देखिए भोलू बंदर क्या करता है, उस रोटी के दो टुकड़े कर देता है, दो हिस्सों में इसको बांट देता है।
जी। जी।
लेकिन आप देखेंगे कि जो मिम्मी वाला जो हिस्सा है वो बड़ा दिखाई दे रहा होगा आपको, जो लिली है उसका हिस्सा छोटा है।
हाँ सर, देखने में तो ऐसे ही लग रहा है।
हाँ, तो लिली जो है वो कहती है नहीं भाई ये तो ठीक नहीं है, मेरा हिस्सा छोटा है और इसका बड़ा है।
ठीक है।
तो भोलू बंदर फिर कहता है अच्छा चलो मैं एक काम करता हूँ, इस बड़े वाले हिस्से में से थोड़ा सा तोड़ के खा लेता हूँ।
ठीक है।
तो उसने उसमें से तोड़ के खा लिया। अब देखिए तोड़ के खाने के बाद क्या हुआ, अब मिम्मी वाला हिस्सा जो है छोटा हो गया और लिली का बड़ा हो गया।
हम्म। जी।
तो अब जो है मिम्मी जो है ना कहने लगी कि भाई ये तो जो है मेरा हिस्सा छोटा हो गया। तो भोलू बंदर कहता है चलो कोई नहीं, मैं इधर से खा लेता हूँ बड़े वाले में से।
हम्म।
तो वो भोलू बंदर क्या करता है, इसको पूरे को ही खा जाता है।
अच्छा।
हाँ, तो उसके बाद ये छोटा सा टुकड़ा रह गया एक।
हम्म।
तो फिर भोलू बंदर कहता है मैंने इतनी मेहनत करी आप लोगों का फैसला कराने में, तो मेरा भी तो कुछ हिस्सा बनता है, तो ये जो बचा हुआ है ये मेरा हिस्सा है।
हम्म। बिल्कुल। अच्छा।
और ऐसे करके वो उसे भी खा जाता है। तो इस कहानी से बच्चों आप भी बताइए कि क्या मतलब समझ में आया, और बच्चों की तरफ से आप बताइए कि इस कहानी में क्या लग रहा है, क्या समझे?
हम्म। तो सर मुझे तो लगता है कि बंदर ने ना मौके का फ़ायदा उठा लिया, क्योंकि अब जो दोनों ही बिल्लियाँ थीं, मिमी और लिली, इन्हें आधा नहीं करना आ रहा था रोटी को।
हम्म। जी। जी।
अगर आधा करना आ जाता तो फिर तो कोई समस्या ही नहीं थी।
हाँ, तो उन्हें भोलू बंदर की ज़रूरत ही नहीं पड़ती उनको।
बिल्कुल। तो सर ये आपसे जानना चाहेंगे कि किसी भी चीज़ को आधा करना हो तो क्या-क्या घटक है, क्या फैक्टर्स हैं, कैसे कर सकते हैं हम?
हाँ। हाँ, हाँ, बिल्कुल। तो अब हम आगे यही सीखने वाले हैं कि आधा कैसे करें।
जी।
तो यहाँ पर हम एक एग्जाम्पल लेते हैं। यहाँ पे एक पिक्चर देख पा रहे होगे, किस चीज़ की पिक्चर है ये?
ये है रोटी।
रोटी है। तो हम रोटी को आधा करना सीखते हैं, कैसे करेंगे आधा?
बिल्कुल, बिल्कुल सर।
तो यहाँ पर मैं एक रोटी और जैसे ये ले लेता हूँ, एक रोटी है ये।
हम्म।
अगर हमें इसका आधा करना हो तो हम क्या करेंगे, इसको फोल्ड कर लेंगे ऐसे ऐसे फोल्ड कर लेते हैं और इसकी किनारियों को मिला लेते हैं आपस में।
हम्म।
तो ये आप देख पा रहे हैं, हमने इसको फोल्ड किया और फोल्ड करने के बाद हम क्या करते हैं, इसे टीयर कर लेते हैं, यानी इसे कट कर लेते हैं।
जी।
हुँ।
तो इसको हमने ऐसे कट कर लिया, हो गए दो हिस्से इसके।
जी।
तो ये दोनों आधे लग रहे हैं।
सर लग तो आधे ही रहे हैं लेकिन फिर भी हमें ये कैसे पता लगेगा कि ये पूरी तरह से आधा है भी या नहीं है?
हाँ हाँ बिल्कुल, इसको वेरीफाई कर लेते हैं कि ये आधा है।
जी।
तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एक टुकड़े के ऊपर दूसरे टुकड़े को ऐसे रख के देखते हैं।
जी।
अगर ये बिल्कुल इसको एग्जैक्टली कवर कर लेता है, किनारे इसके मिल जाते हैं पूरा पूरा, तो हम ये कह सकते हैं कि ये दोनों हिस्से बराबर हैं।
हुँ। हुँ।
तो अब ये दोनों हिस्से तो बराबर हो गए, लेकिन क्या ये वाला जैसे आधा लग रहा है, क्या इस रोटी का ये आधा है? ये कैसे पता चलेगा कि इसी रोटी का आधा है ये?
तो मुझे लगता है उस रोटी के ऊपर रख के देखना पड़ेगा इसे।
हाँ एग्जैक्टली एग्जैक्टली बिल्कुल। तो हम इन दोनों हिस्सों को इस रोटी के ऊपर रख के देखते हैं, तो ये भी इसको पूरी तरह से कवर कर लेते हैं। यानी ये जो दोनों आधे हिस्से हैं ये इसी रोटी के हैं, ये क्लियर हो गया इससे, और दोनों बराबर भी हैं।
हुँ।
तो इस तरह से अगर हम आधा, अगर वो बिल्लियाँ इस तरह से आधा कर लेती उस रोटी का, तो इनका झगड़ा ही नहीं होना था और वो खा पाती रोटी, हाँ खा भी पाती, है ना।
हुँ, और फिर आधी-आधी रोटी वो खा भी लेती।
तो ये था एक तरीका आधा करने का, ठीक है। इसके बाद हम चलते हैं आगे, कुछ और देखते हैं। जैसे अभी तो हमने रोटी का आधा किया, अगर कुछ और आइटम हमारे पास हों, जैसे बच्चों की बहुत फेवरेट एक वो चीज़ होती है टॉफ़ी। टॉफ़ी बहुत अच्छी लगती है बच्चों को।
हाँ सर, टॉफ़ीज़ तो हम सभी को बहुत अच्छी लगती हैं।
हाँ, तो ये कुछ टॉफ़ियाँ हैं, इनको हम चाहते हैं कि हम बराबर बराबर बांट लें इन दोनों टॉफ़ी को।
ठीक है।
तो इसके लिए क्या तरीका हमें अपनाना चाहिए, देखिए ज़रा। हम क्या करते हैं, एक इसको देते हैं, एक इधर,
हुँ।
फिर से एक इधर, एक इधर, हाँ ऐसे हम हाँ करते चलें, एक एक बांटते चलें।
और एक दूसरी तरफ। और हम ये करते चलेंगे।
तो आप देखेंगे थोड़ी देर में इधर सारी ये टॉफ़ियाँ ख़त्म हो गई और इधर ये भी दोनों बराबर बट तो अगर हम इसे काउंट करें तो आप एक में देख पा रहे होंगे फाइव है और इसमें भी फाइव टॉफ़ीज़ हैं।
जी। बराबर-बराबर हो गई। हुँ।
तो ऐसी चीज़ें जिनको काउंट किया जा सकता है उन्हें हम इस तरह से बांट सकते हैं, काउंट करने वाली चीज़ों को, ठीक है।
जी। तो मतलब ये एक आसान कॉन्सेप्ट है, बस हमें थोड़ा-सा ध्यान देने की ज़रूरत है।
हाँ, कि किस चीज़ को कैसे बांटा जाए, आधा आधा, ठीक है।
हुँ।
तो ये तो हो गई टॉफ़ी बट गई आधी। तो अब हम आगे चलते हैं अपने नेक्स्ट उस पर कि अगर हमें कोई ऐसी चीज़ बांटनी हो, जैसे यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ दिखाने वाला हूँ, ये आप पहचान रहे हैं क्या है?
सर ये मुझे लग रहा है कि राजमा के दाने हैं।
राजमा।
हुँ।
हाँ, राजमा के दाने हैं। अगर इसे बांटना हो आधा आधा, अब अगर हम इसे यूँ बांटने लगें, एक इधर एक उधर, तो फिर तो फिर तो फिर तो हाँ फिर तो बहुत घंटे, कई सारे घंटे लग जाएंगे इसमें।
तो सर हुँ। ओह! ये सर ये तो बहुत ही समय ज़्यादा लग जाएगा हमें। हुँ।
तो हमने क्या किया फिर, हमने एक तराजू ली, ये आप देख पा रहे ये तराजू है।
और तराजू में हम इसको देखेंगे थोड़ा सा बांट के कैसे बांटते हैं।
और ये तराज़ू या इस तरह की एक चीज़ जो है मुझे लगता है हमारे बच्चों ने जो सब्ज़ी बेचने आते हैं, उनके पास भी देखी होगी।
देखी हुई होती हाँ हाँ। वहाँ इन्होंने देखी हुई होती है।
या फिर जो राशन की दुकान होती है, जहाँ से अ, हमारी जो अभिभावक हैं, वो किसी भी प्रकार की खाद्य सामग्री खरीदते हैं, तो वहाँ पर भी ये तराज़ू आपको देखने को मिलेगा।
हम्म। हाँ। बिल्कुल। तो मतलब काफ़ी फ़ैमिलियर हैं इस जो है ना चीज़ से वो बच्चे जो है ना काफ़ी फ़ैमिलियर हैं।
हाँ।
इसको मैं थोड़ा सा कनेक्ट कर दूँ, ये थोड़ा अलग हो गया है।
तो हमारे बच्चे भी समझ सकते हैं कि किस तरह से अगर आपका भी ये डिसटैंगल्ड है तराज़ू तो आप भी ऐसे इस तरह से इसे सेट कर सकते हैं।
जी। हाँ, ये देखिए आप, ये तराजू है हमारी। तो हम इसमें क्या करते हैं, कैसे इसको आधा आधा करेंगे। मैं एक काम करता हूँ, थोड़े से इसमें डाल देता हूँ और कुछ इसमें डाल देता हूँ।
हुँ। जी।
ये इसका निकल गया है। तो अब हम देख लेते हैं क्या ये बराबर हुए। इसको देखते हैं, आप देखिए बराबर हैं।
नहीं सर, ये तो बराबर जैसा नहीं लगा।
हाँ, तो इधर ज़्यादा है तो इसमें से कुछ निकाल के इधर डाल देते हैं।
हुँ।
अब देखिए, अब इधर ज़्यादा हो गए तो फिर से वापस डाल देते हैं थोड़े से। अब लग रहा है?
और लगभग हाँ, बराबर है अब।
हाँ, एक दो और डाल देते हैं, चलिए ये लो, अब तो हो गए बराबर।
हुँ। जी।
तो अगर हमारे पास कोई ऐसी चीज़ है, कुछ दालें हैं, कुछ चावल है, कुछ इस तरह के आइटम्स हैं, अगर हमें उन्हें बांटना हो दो बराबर हिस्सों में तो हम तराजू की मदद ले सकते हैं।
बिल्कुल।
ठीक है, तो ये तो हो गई ये वाली चीज़ें। अब हम आते हैं एक ऐसी चीज़ पर, जैसे लिक्विड्स होती हैं हमारे पास, तरल पदार्थ जिनको हम बोलते हैं, अगर उन्हें बांटना हो आधा आधा, हाँ, उन्हें का फोल्ड भी नहीं कर सकते।
हुँ। अब उन्हें तो बीच में से सर काट भी नहीं सकते। और मुझे लगता है कि तराज़ू में डालने से भी <chuckles> मुश्किल हो जाएगी वो समस्या।
हाँ, उसमें भी, हाँ हाँ, उस उसमें भी हमारा जो है ना समाधान होगा नहीं उसका।
हुँ।
तो हम क्या करते हैं, इसके लिए हमने क्या किया, जिन बर्तनों में डालना है, दो में मान लो हमें इसमें डालना है, तो आप देखेंगे कि इसके ऊपर जो है ना कुछ मार्क्स बनाए हुए हैं मैंने इक्वल डिस्टेंस पे, इस पे भी बनाए हुए हैं सेम।
जी। जी। हुँ।
तो अगर हम इसका लिक्विड थोड़ा थोड़ा करके डालें इसके अंदर, जैसे इसके अंदर अगर हम डालें, आप देख सकते हो इसमें ये मार्क्स बने हुए हैं।
जी।
तो पहले हम इस लिक्विड को एक मार्क तक डालें और दूसरे में भी हम सेम उसी मार्क तक डाल दें।
हुँ। जी।
फिर से ऐसे डालते जाएं बारी बारी से, फिर सेकंड मार्क तक, इसमें भी सेकंड मार्क तक, ऐसे करके बराबर बराबर।
हुँ।
मैं यहाँ डाल के नहीं दिखा रहा कि यहाँ थोड़ा सा कन्वीनियंट नहीं है, गिर सकता है लिक्विड, तो इसलिए जो है आप मतलब अगर देखना चाहें तो मैं वैसे दिखा सकता हूँ।
जैसे ये देखिए, अगर मैं इसमें ये डालूं ऐसे करके तो ये आ गया हमारा एक मार्क तक, ऐसे आ गया।
हुँ।
तो सेम जो है हम इसमें,
तो हम अपने दर्शकों को सामने से उठाकर इसे दिखा सकते हैं।
हाँ हाँ सामने से देखिए यहाँ मार्क बना हुआ है, तो यहाँ तक मैंने डाल दिया इसको, इस मार्क तक।
हाँ। एक मार्क से थोड़ा-सा ऊपर हो गया ये।
हाँ हाँ तो तो इस मार्क तक जो है ना दोनों में, पहले इसमें डाला एक मार्क तक, फिर इसमें डाला, दोनों बराबर हो गए।
जी। हुँ। जी।
फिर सेकंड मार्क तक डालते जाइए, ऐसे करके हम डालते जाएंगे जब तक ये हमारा पूरा लिक्विड डिस्ट्रीब्यूट नहीं हो जाता, आधा आधा, ठीक है।
हुँ। और ऐसे कंटिन्यू रखिए। जी।
तो या फिर एक तरीका और भी हो सकता है, अगर आपने कभी जो दूध वाले देखे होंगे तो वो एक कंटेनर रखते हैं एक ऐसा जिसमें माप बना होता है, तो उससे डालते हैं वो लिक्विड को।
हुँ। जी। हुँ।
तो
और ऐसे ही होता है ना कि अ, जब हमें इस तरह की किसी भी चीज़ को मेज़र करना होता है तो एक ख़ास उपकरण भी होता है।
हाँ, उपकरण उसी माप, उसी को ही मैं माप, हाँ मेजरिंग यूनिट बोलते हैं उसको, तो मेजरिंग फ्लास्क वगैरह, तो उसमें माप फिक्स होता है उसके अंदर कि कितने एमएल इसके अंदर, आधा पाँच सौ एम एल का है, दो सौ का है, सौ एम एल का, तो उनका भी इस्तेमाल कर सकते हैं हम लिक्विड को बराबर बांटने के लिए, ठीक है।
आपके स्केलिंग मेजर्स होते हैं। जी। जी। हुँ। जी। और सर यहाँ पे तो हमने अ, जो तरल पदार्थ हैं उनके बारे में देखा, समझा और रोटी को भी आधा कर दिया।
हम्म हम्म हम्म
पर क्या दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं, सबका आधा हो सकता है?
जी। हाँ, ये क्वेश्चन आपने बहुत बढ़िया पूछा है। तो मैं आपको बताऊंगा कि ऐसा पॉसिबल नहीं है। अगर हम एनिमल्स की या लिविंग थिंग्स की बात करें, उन्हें तो नहीं बराबर बांटा जा सकता।
जी।
आधा काट दे किसी को, एक ही है मान लो कोई एनिमल या ह्यूमन बीइंग, अब उसको कैसे बांटेंगे आधा आधा, उसे तो नहीं बांटा जा सकता।
हुँ। जी।
या अगर हम बात करें अपनी पृथ्वी की, इतनी बड़ी पृथ्वी है, अगर कोई उसे कहे कि इसे आधा बांट लो, आधा आधा, तो वो भी बड़ा मुश्किल काम है।
हुँ। यानी लगभग कोई क्वांटिटी काउंटेबल हो या फिर मेज़रेबल हो।
हाँ हाँ, मतलब हमारी लिमिट में हो कोई ऐसी चीज़ें जो हमारी रीच में हो, हाँ, तो उन्हें आधा बांटा जा सकता है।
हाँ। तो फिर उन्हें आधा बाँटा जा सकता है। अच्छा फिर अ, हम इसकी जब हम आधा बाँटने की बात करते हैं तो सॉलिड और लिक्विड सब्सटेंसेस में ही हम इसे कर सकते हैं।
हाँ, जैसे फोल्ड होने वाली चीज़ें उनको फोल्ड करके बांटा जा सकता है।
जी।
जैसे हमने अलग-अलग तरीके बताए, काउंट करने वाली चीज़ों का अलग मेथड है, लिक्विड का अलग है, सॉलिड्स का अलग है, सबका अलग-अलग मेथड है, ठीक है।
हुँ। जी।
तो ये तो किया हमने आधा चीज़ों को। अब हम आगे चलते हैं। एक्चुअली हुआ क्या, जो हमारी लिली और मिमी जो दो बिल्लियाँ थीं, उनके पास दो और आ गई उनकी सहेलियाँ, अब चार हो गई उनके पास, और रोटी थी उनके पास एक, तो अब समस्या फिर आ गई वो।
हुँ। अच्छा। फिर क्या हुआ? जी।
अब उन्होंने आधा करना तो सीख लिया, लेकिन अब चार हिस्से कैसे करें इसके फिर,
हाँ, लेकिन अब कैसे बाँटेंगे? हाँ, क्योंकि 4 छोटे-छोटे हिस्से आधे से तो कम होंगे।
है ना। अब तो चार करने पड़ेंगे, हाँ हाँ, तो अब तो चार करने पड़ेंगे ना।
जी।
तो इसके लिए क्या किया, इसको सीखते हैं फिर हम कैसे करेंगे। इसको हम बोलेंगे आधे का आधा, आधे का आधा।
हुँ। आधा।
जैसे एक रोटी आपको दिखाई दे रही है तो आधा करना तो हमने सीखा।
हम्म।
ये जैसे एक रोटी है, आधा कैसे किया था हमने?
इसको बीच में से फोल्ड करके हमने टीयर कर लिया था।
हाँ हम्म तो एक बार मैं फिर से जो है करके दिखाता हूँ। ये हमने जो है इसको पहले आधा किया, ये आधा हो गया।
जी सर, आधा करना तो हमने सीख लिया।
हाँ सीख लिया था। अब अगर हम इस आधे का भी आधा कर दें फिर से फोल्ड करके, देखिए ये मैंने इसको भी फोल्ड कर दिया और इसके दो टुकड़े किए और ऐसे ही दूसरे वाले आधे के भी दो टुकड़े कर दिए।
हम्म।
तो अब कितने टुकड़े हो गए आप देखिए,
तो अब तो यहाँ पर सर चार टुकड़े हो गए।
चार टुकड़े हो गए हमारे पास।
हम्म।
अब ये चारों बराबर हैं, इसे टेस्ट करने के लिए वही तरीका है हमारे पास, एक के ऊपर एक रख के देखिए, ये सारे एक दूसरे को कवर कर लेंगे, ठीक है।
जी।
और इन चारों को हम इसके ऊपर भी रख के देख सकते हैं, अगर ये भी इसको पूरा ढक लेते हैं तो जो है
हम्म।
इसका मतलब ये चारों बराबर हैं और इसी रोटी के चार टुकड़े हैं ये, ठीक है।
जी।
तो ये हमने सीखा।
पर सर ये जो आधा होता है या फिर आधे का आधा हो गया, एक चौथाई हो गया, ये किसका होता है?
हम्म, आधे का आधा, इसे एक चौथाई बोलेंगे। हाँ
मतलब कुछ एक क्वांटिटी होनी चाहिए, उसको क्या कहते हैं हम?
हाँ हाँ, इसको हम आगे समझते हैं, आपका प्रश्न समझ गया मैं।
जी।
उसके लिए हम क्या करते हैं, जैसे अभी हमने आधे के आधे की बात करी तो इसको एक चौथाई भी बोलते हैं हम इसको।
जी।
तो इस इसमें भी हम एक और देख लेते हैं तरीका कि जैसे ये हमारे पास जो है कुछ स्टोन्स हैं, वही डिस्ट्रीब्यूशन वाला मेथड, हमें चार हिस्से करने हैं उसके बराबर।
हम्म। जी। जी।
तो फिर से हम क्या करेंगे, एक ऐसे चार जगह अलग अलग बांट दिए, चार को बांटा, फिर एक एक और दे दिया इनको,
तीन चार, हाँ। हम्म। जी।
ये एक एक और दे दिया, फिर से बांट देते हैं एक एक और, तो ये चार बराबर हिस्से बन गए इसके। तो एक को कितने मिले फिर इसमें, थ्री स्टोन्स मिले एक को।
जी जी। तीन।
तो ऐसे हम बांट सकते हैं बराबर बराबर, ठीक है।
हम्म।
तो वस्तु के हिसाब से उसका मेथड बदल जाता है कि हम उसे कैसे बांटें, ठीक है।
जी।
तो इसके बाद हम चलते हैं फिर हमारे कुछ और हम चीज़ें देखते हैं इसके अंदर कि अगर हम आधा और चौथाई को संख्या के रूप में अगर हमें लिखना हो तो कैसे लिखते हैं।
जी।
जैसे ये आधा है, पूरा सर्कल है, इसको आधा आधा करा हुआ है, तो आधा का एक्चुअल में मतलब होता है एक हिस्सा, शेडेड पोर्शन आप देख रहे हो, एक हिस्सा शेडेड है कितने में से, दो में से, तो इसको हम वन आउट ऑफ टू यानी वन बाई टू लिख सकते हैं।
जी। हम्म। जी। टू। जी।
ऐसे ही एक चौथाई को हम चार में से एक शेडेड है, एक चौथाई, तो इसको हम वन बाई फोर लिख सकते हैं।
वन बाय फोर लिख सकते हैं हम।
और इसी तरह से तीन चौथाई यानी चार में से थ्री कलर्ड हैं तो हम इसको थ्री बाई फोर लिख सकते हैं।
हम्म। जी बिल्कुल।
तो इस तरह से हम इनको अंकों में लिख सकते हैं।
उसके बाद बहुत ही एक इंटरेस्टिंग सी चीज़ मैं आपको दिखाने वाला हूँ। इसी चीज़ को समझने के लिए ये आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, एक हमने कुछ बनाया है। यहाँ देखिए, आपको चार हिस्से इसके अंदर नज़र आ रहे होंगे ग्रीन वाले में।
हुँ। हाँ जी, हाँ जी।
अब देखिए मैं क्या मैजिक करता हूँ इसके अंदर, देखिए मैंने इसको ऐसे घुमाया, ये येलो वाला कितना आ गया,
ओह! अच्छा। तो ये तो 1/4 हिस्सा येलो हो गया।
एक चौथाई हिस्सा आ गया, ठीक है। और देखिए अब बताइए येलो वाला कितना आ गया, अब आधा हो गया।
अब तो ये आधा ही हो गया।
और चलते हैं आगे, अब बताइए कितना हो गया, अब तीन चौथाई हो गया।
अब ये 3/4 हो गया।
और अब बताइए कितना हुआ,
अब ये पूरा हो गया।
ये तो पूरा ही हो गया। तो आपने पूछा था पूरा क्या होता है, तो पूरा यानी जब भी हम आधा, एक चौथाई और इसकी बात करते हैं तो वो किसी ना किसी उसका पूरा होता है, किसके भाग कर रहे हैं वो वो चीज़ होती है इसके अंदर, ठीक है।
जी। हुँ। हुँ। जी। तो सर हमने यहाँ पर अ, 3 कॉन्सेप्ट्स को समझा, पूरा भी समझा हमने, आधा भी समझा और 1/4 या फिर 2/4, 2/4 होता ही नहीं, उसको आधा ही कहते हैं वैसे।
हम्म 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 हाँ, वो आधे, वो उसी को मैं बताने वाला हूँ एक्चुअल में।
हाँ।
यहाँ पर ये और देख लेते हैं अगर आप इजाज़त दें तो।
जी सर, बहुत ही जल्दी से ये एक्टिविटी करने की कोशिश करेंगे।
हाँ हाँ, ब, बस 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 हम ये लास्ट एक जो है करते हैं। यहाँ पर आप कुछ सर्कल देख पा रहे हैं, इस सर्कल में आप देखेंगे यहाँ हमने दो बराबर भाग करे हैं, यहाँ तीन, यहाँ चार, यहाँ पाँच और यहाँ छः।
जी।
तो और यहाँ पर है आधा भाग। ये इस आधे भाग को अगर इस दो में से मैं एक भाग को यहाँ पर लूँ तो आप देख पा रहे हो इसने पूरा कवर कर लिया इसको।
जी, जी। हाँ जी।
तो हम इस रेड वाले को कह सकते हैं ये इसका आधा है, वन बाई टू, ठीक है।
हुँ। जी।
इधर तीन भाग हैं, यहाँ पर तीन, अगर तीन वाले टुकड़े में यहाँ पर फंसाने की कोशिश करूँ तो ये तो नहीं आ रहे हैं इसमें, तो इसका मतलब ये तीन बराबर वाले हिस्से इसके अंदर नहीं आएंगे।
नहीं। हुँ।
तो चार वाले देख लेते हैं। इस चार वाले में से अगर मैं यहाँ पर रखूँ इसके अंदर तो इसके दो पार्ट जो हैं इसके अंदर पूरे पूरे आ गए।
2 हिस्से। जी।
तो चार में से दो आ गए, तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, ये भी आधे के बराबर ही हो गए, चार में से चार में से दो, तो ये भी आधे के बराबर हुआ।
हुँ। 2। हुँ।
ऐसे ही अगर हम लें पाँच वाले जो हैं हमारे पास, ये पाँच वाले हैं, इसमें से अगर इनके हम यहाँ पर डालने की कोशिश करें तो ये भी इसके अंदर पूरे नहीं आ रहे हैं, ठीक है।
3 हिस्से निकालें। हुँ।
तो उसके बाद ये छः वाले ले लेते हैं।
जी।
छः वाले अगर हम यहाँ पर इसके अंदर रखने की कोशिश करें, जैसे ये हो गया हमारे पास दो, हाँ ये तीनों आधे के अंदर तीन आ गए, तीन पार्ट कितने में से आए, हाँ सिक्स में से थ्री ने पूरा आधा कवर कर लिया, तो इसका मतलब इसे भी हम वन बाई टू कह सकते हैं, आधा कह सकते हैं।
तो ये तीनों हिस्से जो हैं वो फिट आ जाएँगे। 3 बाय 6 इसको हम लिख सकते हैं, 6 में से। जी, जी। तो ये अ, बात एक ही है लेकिन कहने के ढंग अलग-अलग हैं।
हाँ हाँ, मतलब हमने उसके कितने बराबर हिस्से किए और उसमें से कितने लिए, इस बात पर निर्भर करता है।
हुँ, बिल्कुल सर। और सर आज आपने बहुत ही अ, विशेष और कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग जैसा मैंने शुरुआत में कहा था वो कॉन्सेप्ट आपने बिल्डअप करने की कोशिश की है हमारे सभी स्टूडेंट्स के लिए। आपका बहुत-बहुत शुक्रिया इस जानकारी के लिए।
Thank you.
जितने भी दर्शक, जितने भी विद्या, विद्यार्थी भी हमारे साथ जो जुड़े थे, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। और दर्शकों कहीं मत जाइएगा क्योंकि कुछ ही समय में हम फिर से हाजिर होंगे उर्दू का एक सत्र लेकर, जिसका उन्वान रहेगा शहीद भगत सिंह। ये ऐसा स्वतंत्रता सेनानी है जिनके नाम से आप सभी परिचित होंगे। तो आप देखते रहिए ई विद्या चैनल्स। और एक विशेष जानकारी जो NCERT की विभिन्न पाठ्य पुस्तकों से जुड़ी हुई है, ये आपकी स्क्रीन पर फ्लैश हो रही है। आप इन्हें ऑनलाइन डाउनलोड भी कर सकते हैं, आप इनके लिए ऑनलाइन ऑर्डर भी प्लेस कर सकते हैं और ये आपको अलग-अलग, अ, NCERT सेल्स काउंटर से भी मिल सकते हैं, जहां आप फिजिकली जाकर इन बुक्स को खरीद सकते हैं। अधिक जानकारी प्राप्त करने के लिए NCERT की जो आधिकारिक वेबसाइट है W W W dot N C E R T dot N I C dot I N पर भी आप विजिट कर सकते हैं। देखते रहिए ई विद्या चैनल्स और बने रहिए NCERT official के साथ। नमस्कार।